साथियों, ये हमारी सरकार ही है जिसने healthcare पर सबसे अधिक बल दिया है। पिछले वर्ष फर्स्ट वेव के दौरान हमने लगभग पंद्रह हजार crore रुपए healthcare के लिए आवंटित किए थे, जिससे हमारे health infrastructure को बढ़ाने में मदद मिली। इस साल हेल्थ सेक्टर के लिए बजट का एलोकेशन दो गुने से भी ज्यादा यानी दो lakh crore रुपए से भी अधिक किया गया। अब हम ऐसे क्षेत्रों में health infrastructure को मजबूत करने के लिए पचास हजार crore रुपए की एक credit guarantee scheme लेकर आए हैं, जहां स्वास्थ्य सुविधाओं की कमी है। हमने बच्चों के लिए जरूरी health infrastructure को सशक्त करने के लिए भी बाईस हजार crore रुपए से ज्यादा आवंटित किए हैं। आज देश में तेजी से नए एम्स खोले जा रहे हैं, नए मेडिकल कॉलेज बनाए जा रहे हैं, आधुनिक health infrastructure खड़ा किया जा रहा है। 2014 तक जहां देश में केवल छह एम्स थे, वहीं इन सात सालों में पंद्रह नए एम्स का काम शुरू हुआ है। मेडिकल कॉलेज की संख्या भी करीब डेढ़ गुना बढ़ी है। इसी का परिणाम है कि इतने कम समय में जहां अंडर ग्रेजुएट सीट्स में डेढ़ गुने से ज्यादा की वृद्धि हुई है, वहीं पीजी सीट्स में 80 परसेंट इजाफा हुआ है। यानी यहां तक पहुंचने के लिए जो संघर्ष आपको करना पड़ा, वो कठिनाइयां हमारे युवाओं को, आपके बच्चों को नहीं उठानी पड़ेगी। दूर सुदूर क्षेत्रों में भी हमारे ज्यादा से ज्यादा युवाओं को डॉक्टर बनने का अवसर मिलेगा। उनकी प्रतिभा को, उनके सपनों को नई उड़ान मिलेगी।